हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस Video में Awfis Space Solutions के बारे में डिटेल में। सो दोस्तों एक नया मेन बोर्ड IPO है जो ओपन होने वाला है from twenty second May to twenty seventh of May. दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी फोर से थ्री हंड्रेड एंड एटी थ्री रुपीज़ का प्राइस बैंड है। थर्टी नाइन शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर दोस्तों five ninety eight point nine three crore का ये इशू है, जिसमें से फ्रेश इशू है करीबन वन ट्वेंटी एट करोड़ का और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल है four seventy point nine three crore का। इसमें कंपनी ने अपनी इंप्लॉइज़ के लिए डिस्काउंट रखा है करीबन थर्टी सिक्स रुपीज़ पर शेयर का और B S E N S E दोनों पर ये नया मेन बोर्ड IPO लिस्ट होने वाला है। देखिए कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा इसके लिए, यानी ट्वेंटी फर्स्ट का, क्योंकि कल दोस्तों इसकी एंकर बुक निकल कर आएगी। लेकिन एंकर बुक से पहले हम समझते हैं यहाँ पर कि कंपनी किस प्रकार की है, बिकॉज एक नई टाइप की कंपनी है, इंटरेस्टिंग कंपनी है जो आपने पहले अभी तक ऐसी कंपनी देखी नहीं होगी और कोई भी लिस्टेड इसका पीओ भी नहीं है मार्केट के अंदर, नहीं कोई भी कॉम्पिटिटर ऐसा नहीं है। सो दोस्तों Awfis Space Solutions कह सकते हैं अभी तक इस कंपनी को बने हुए दस साल भी पूरे नहीं हुए, क्योंकि दिसंबर 2014 में जाकर दोस्तों कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी, तो दिसंबर 2024 में जाकर कंपनी को पूरे टेन इयर्स कंप्लीट होंगे। तो काफ़ी नई कंपनी है ये। सो Awfis Space Solutions काम क्या है, देखिए नाम से समझ में आता है, A W F I S का मतलब है ऑफिस ही, राइट। तो ऑफिस स्पेस, स्पेस यानी वर्क स्पेस। तो वर्क स्पेस सॉल्यूशन दोस्तों ये कंपनी बेसिकली प्रोवाइड करती है। कंपनी किन किन को प्रोवाइड करती है वर्क स्पेस? अब देखिए वर्क स्पेस में सब आ गए, इसमें देखिए इंडिविजुअल्स भी आ गए, स्टार्टअप्स, स्टार्टअप्स भी आ गए, एस एम ईज भी आ गए, लार्ज कॉर्पोरेशंस भी आ गए, सब आ गए। कंपनी का जो कोर सॉल्यूशन है वो है दोस्तों बेसिकली को वर्किंग। इसके अंदर फ्लेक्सिबल वर्क स्पेसेस है, कस्टम ऑफिसेज है, मोबिलिटी सॉल्यूशंस है और Awfis Space Solution Limited provide करता है सपोर्टिंग सर्विसेज जिसमें food and beverages, IT support, infrastructure services और इवेंट होस्टिंग। कंपनी ऑलमोस्ट दोस्तों 169 सेंटर्स अक्रॉस 16 सिटीज इन इंडिया में ऑपरेट करती है। कंपनी के पास ऑलमोस्ट अभी one lakh five thousand two hundred fifty eight seats है, मतलब बेसिकली कितना वर्क स्पेस होगा उसमें कितने लोग काम कर रहे होंगे, अ, मतलब लोग होंगे, राइट। विथ चार्जेबल एरिया करीबन इनका पास है five point three three million square feet का। देन एडिशनली कंपनी के पास थर्टी वन सेंटर्स है जिसमें पच्चीस हज़ार तीन सौ बारह सीट्स है और करेंटली अंडर फिट आउट है और चार्जेबल एरिया करीबन one point two three million square feet का है। तो अपने आप में आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार का कंपनी का ओवरऑल आपको स्पेस देखने को मिल जाता है। कंपनी काम जो करती है वो डेफिनेटली आपको समझ में आ चुका होगा कि ये स्पेस प्रोवाइड करती है, मतलब वर्क स्पेस आपको देती है। और आजकल आपने बहुत सुना भी होगा कि देखिए को, को वर्किंग का कल्चर है, एक ही ऑफिस के अंदर दोस्तों बहुत सारे यहाँ पर ऑफिसेज रहते हैं, तो एक एरिया होगा इसके अंदर, फॉर एग्जांपल देखिए एक ये स्पेस हो गया, बट एक ही पूरा आप कह सकते हैं पार्ट है, लेकिन इसके अंदर वन टू थ्री फोर ऐसे चार अलग अलग टाइप की कंपनीज वर्क कर रही है। तो ये को वर्किंग का बहुत कल्चर हो चुका है और ये दोस्तों कंपनी बेसिकली प्रोवाइड भी करती है, हम कह सकते हैं। कंपनी इसको एक्सपांड भी करने, कंपनी ने एक्सपांड भी किया इनके बिजनेस ऑफरिंग्स को। इसके अंदर company in house fit out और फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। तो ये सब कंपनी का काम है। कंपनी का अभी ऑलमोस्ट सौ मेंबर्स की टीम है with a background in hospitality servicing the needs of every client. Company के पास ऑलमोस्ट सिक्सटी थ्री डिजाइनर्स भी है, प्रोजेक्ट मैनेजर्स भी है जो एनहांस करते हैं इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा कि बिजनेस क्या है। अब दोस्तों कोई भी बिजनेस है तो उसके पॉजिटिव्स भी होंगे, नेगेटिव्स भी होंगे, तो चलिए दोनों को समझते हैं।
की स्ट्रेंथ आपको कंपनी का बताता हूँ। कंपनी के दोस्तों लीडरशिप है in large and growing market place. सबसे पहली बात तो इनका जो स्ट्रेंथ यही है कि लीडरशिप है जिस भी, जिस सेक्टर में कंपनी काम कर रही है उसमें बहुत ज़्यादा कंपनी को भी चैलेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं। दूसरा है दोस्तों कंपनी फोकस करती है on innovation in the flexible work space industry with adoption of M A model, right. तीसरा है दोस्तों कंपनी का डाइवर्स स्पेस सोर्सिंग और डिमांड स्ट्रैटेजीज है। कंपनी का चौथा स्ट्रेंथ आता है कि कंपनी की स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स और ऑपरेटिंग मैट्रिक्स है। स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल देखिए सिर्फ प्रॉफिट से नहीं होता है, कितनी कंपनी ग्रो कर पा रही है, क्योंकि देखिए न्यू एज कंपनीज जो है वो डेफिनेटली ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं हो सकती है। धीरे धीरे करके दोस्तों प्रॉफिट आएगा जब कंपनी स्टेबल हो जाएगी। बट क्योंकि देखिए अभी बहुत कंपनी को एक्सपांड भी करना है तो उसके लिए पैसा चाहिए, और वो पैसा दोस्तों लगातार कंपनी अब कह सकते हैं देखिए प्राइवेट इक्विटी इन सबको जरिए उठाती रहती है। बट ज़रूर जैसे मैंने कहा कि फाइनेंशियल्स का मतलब ये नहीं कि सिर्फ कंपनी अच्छे मुनाफे में है, ये आपको समझना पड़ेगा। पांचवा है कि कंपनी की जो मैनेजमेंट टीम है वो काफ़ी एक्सपीरियंस है। अब समझते देखिए कंपनी के रिस्क क्या है। रिस्क बहुत ज़्यादा नहीं है, चार ही रिस्क है कुल मिलाकर। पहला रिस्क जो आता है वो यही है कि कंपनी के नेट लॉसेज, नेगेटिव ईपीएस और रिटर्न ऑन नेटवर्थ अभी कुछ खास अच्छे नहीं है। दूसरी चीज़ दोस्तों कंपनी का नेगेटिव कैश फ्लो है। तीसरी चीज़ ये है कि दोस्तों सिग्निफिकेंट कॉम्पिटिटिव प्रेशर आता है इस इंडस्ट्री के अंदर जहाँ पर ऑपरेट कर रहे हैं। और चौथा है वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स काफ़ी ज़्यादा आपको चाहिए। तो ये दोस्तों कंपनी के ऊपर कुछ रिस्क है। बट जैसे मैंने कहा कोई भी हमारे पास इसका लिस्टेड पीयर नहीं है, मतलब ये ऐसी पहली कंपनी होगी स्टॉक एक्सचेंजेस में लिस्ट होने वाली जो इस प्रकार का काम करती है। अब चलिए कंपनी के फाइनेंशियल्स को देखते हैं। देखिए इकतीस मार्च 2021 को कंपनी का रेवेन्यू 216 करोड़ का था। 2022 में वो बढ़कर 278 करोड़ का हुआ, देन 565 करोड़ का हुआ, देन 633 करोड़ का हुआ इकतीस दिसंबर 2023 के हिसाब से। यानी अभी एक क्वार्टर यानी क्यू फोर के नंबर आना बाकी है। उससे पहले दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 633 करोड़ ऑलरेडी हो चुका है। तो कंपनी की अगर आप रेवेन्यू ग्रोथ देखेंगे 2022 से 2023 के अंदर तो वो ऑलमोस्ट जो कंपनी की रेवेन्यू ग्रोथ रही है वो 103 परसेंट की रही है। मतलब कंपनी का रेवेन्यू मोर देन डबल हो चुका है। क्यों अभी भी अगर आप देखेंगे तो ये बात साफ दिखती है कि दोस्तों पिछले साल को तो कंपनी ने ऑलरेडी बीट कर लिया है, और अगर इसी पेस से चलती रही कंपनी तो 800 करोड़ से भी ऊपर का रेवेन्यू कंपनी जो है वो दर्ज करने वाली है इस पूरे एफ वाई ट्वेंटी फोर के अंदर। मुनाफा, तो मुनाफा दोस्तों अभी गायब है, बट लॉस ऐसा ऐसा कह सकते हैं कि कम होता जा रहा है। 42 करोड़ का लॉस था, फिर 57 करोड़ का लॉस हुआ, फिर 46 करोड़ का लॉस हुआ, और अब दोस्तों सिर्फ कंपनी का लॉस 19 करोड़ का रह गया है। ये अभी भी मैं कहता हूँ कि देखिए प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की कब आएगी ये अपना आप में क्वेश्चन है, बट कंपनी प्रॉफिटेबल जल्द हो सकती है ये मैं नहीं कहूँगा, बट ये है कि हाँ एक दो साल के अंदर प्रॉफिटेबिलिटी आ भी सकती है। बोरिंग कंपनी के ऊपर बहुत खास नहीं है। कंपनी के ऊपर बोरिंग अगर आप देखेंगे तो करंटली 23 करोड़ की है। कंपनी की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर आप देखेंगे तो 37.43% का जो अपने आप में शानदार है। डेट टू इक्विटी काफ़ी मैनेजेबल दिखता है, कोई इशू नहीं दिखता है। दोस्तों कंपनी अपना IPO लेकर क्यों आ रही है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है? पहला ऑब्जेक्टिव दोस्तों यही है कि कंपनी को कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए पैसा चाहिए, क्योंकि कंपनी एस्टेब्लिशमेंट करना चाहती है नए सेंटर्स के। दूसरा वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट, और तीसरा जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेज। मतलब कंपनी को बेसिकली जो पैसा चाहिए वो मेजरली एक्सपांशन के लिए चाहिए, इसलिए दोस्तों कंपनी जो फ्रेश इशू छोटा सा उठा रही है उसमें इसी प्रकार का कंपनी काम करेगी, यानी जो फ्रेश इशू है उसमें पैसा डालेगी।
बाकी दोस्तों एक लॉट में लगाने के लिए आपको कुल मिलाकर थर्टी नाइन शेयर्स मिलने वाले हैं। Fourteen thousand nine hundred thirty seven rupees इसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे। रिटेल में आप मैक्सिमम थर्टीन लॉट्स तक जा सकते हैं। फिर स्मॉल चनाई कैटेगरी होगी जिसमें फोर्टीन लॉट्स के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा। इसके लिए two lakh nine thousand one hundred and eighteen rupees आपको पे करने पड़ेंगे। स्मॉल चना मैक्स तक सिक्सटी सिक्स लॉट लगा सकते हैं एंड बिग एच में आपको फिर सिक्सटी सेवन लॉट्स के लिए जाना पड़ेगा, जिसके लिए टेन लाख रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों ये आता है कि यहाँ पर करना क्या चाहिए। देखिए सिंपल सी बात है, कंपनी मुझे बढ़िया दिखी। ये बात क्यों मैं कह रहा हूँ, बिकॉज देखिए एक सबसे बड़ी बात तो क्या है, इंटरेस्टिंग टाइप ऑफ बिजनेस है, नया टाइप ऑफ बिजनेस है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है। जिसमें मैंने कहा ऐसी कोई लिस्टेड कंपनी आपको नहीं मिलेगी, तो इसलिए एक न्यू टाइप का बिजनेस है जो आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। और मेरे हिसाब से जब नया टाइप का कोई बिजनेस आता है तो उसको लेकर बाजार एक्साइटिंग रहता है, क्योंकि देखिए हो सकता है कि आज से दस पंद्रह साल बाद ये जो को वर्किंग का कल्चर है वो सबसे ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आए, राइट। क्योंकि आपको पता है कि जो ऑफिस स्पेस होता है वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है और जो नए स्टार्टअप्स होते हैं वो शायद तक इतना अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन जब को वर्किंग होती है तो नो डाउट देखिए अफोर्डेबल आपको मिल जाता है। तो अगर ये कंपनी देखिए इसी में बहुत अच्छा ग्रो कर गई और अपने आप को एक बड़ा मार्केट शेयर इनके पास रह गया, तो अपने आप में देखिए कंपनी बहुत बढ़िया करेगी लॉन्गर टर्म के अंदर। अभी ज़रूर देखिए लॉसेज है, उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है, बट ये मुझे लगता है कि एक अच्छा पॉजिटिव पॉइंट निकल कर आता है। बाकी कल हमको इसकी एंकर बुक देखनी है, कल एंकर इन्वेस्टर्स कौन कौन से आते हैं वो इंटरेस्टिंग रहेगा, नाम देखना क्या रहता है। बट अगर मैं बात करता हूँ एक बार ग्रे मार्केट की भी, सो जो ग्रे मार्केट दोस्तों कुछ दिनों तक 19% पर अटकी हुई थी, आज सीधे देखिए 43% हो चुकी है, राइट। एक्शन में ग्रे मार्केट हमको आती हुई नजर आ रही है, 43% का प्रीमियम देखने को मिल रहा है। और ये दिखाता क्या है कि देखिए IPO को लेकर अभी मूड माहौल बहुत पॉजिटिव नजर आ रहा है बिटवीन ग्रे मार्केट, राइट। और भी ग्रे मार्केट बढ़ सकती है अगर कल दोस्तों अच्छे नाम निकल कर आ गए, सब्सक्रिप्शन निकल कर आएगा इसके अंदर ठीक ठाक। इशू का साइज क्योंकि छोटा है तो नो डाउट देखिए अलॉटमेंट मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसमें रिटेल का पोर्शन ओनली दस परसेंट का है, राइट। अब जो इशू है उसमें से सिर्फ दस परसेंट का रिटेल का पोर्शन है, यानी बहुत छोटा पोर्शन है, तो रिटेल को अलॉटमेंट आना बहुत मुश्किल रहेगा। लेकिन ये ज़रूर है कि दोस्तों इशू बढ़िया रहने वाला है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस आप करके चल सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, बाकी हम और बात करेंगे, सब्सक्रिप्शन जाएगा तो हम अपना फाइनल हम वर्डिक्ट देखेंगे कि सब्सक्रिप्शन कितना आ रहा है, वो भी बहुत मैटर करता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। Thank you friends for watching this video.